तो गाइस मैं हुआं की तोर आप देख रहे हैं रस्लिंग फैंस नाइट पाग आखरी वीडियो है गाइस यह किंग एंड क्वीन ऑफ दरिंग से पहले एंड कुछ फाइनल लास्ट मिनट अपडेट से देख लेते हैं तो इस रूमर्ड लाइनप है मेरे पास रूमर्ड मैं तो डाइटल मैच इस बैक टू बैक स्टाटिंग में यह कुछ बताया जा रहा है यहां पर नाया जैक्स का क्वीन ऑफ दरिंग का फाइनल सोने वाला है यहां पर नाया जैक्स जीतेंगी मैंने अपनी प्रेडिक्सेंस बाइडवे ट्विटर पर पोस्ट कर दिये अब वह कर रहे हैं जो मैंसे कॉंफिडेंटली आपको कह सको कि हाँ यही होगा मैं जारा स्योर नहीं हूं इंटरेट पर यह चीज़ है तो बस मैं आपके साथ सेर कर रहा हूं आपको क्या लगता आपको कॉमेंट करके बता सकतो अभी के इस आप से बात करते हैं अगली स्टोरी के अब बारे में जो कि अंकल हौडी को लेकर तो गयाज अंकल हाटी के टीजेस भाई बिलुकुल फुल फॉर्स में पर फुल फॉर्स में और क्वीन ऑफ दरिंग से पहले और अभी क्या है कि कि को चल रहा है जब में विडियो सूट कर रहा हूं कि काउंट आप लोग आपको को मिला है अभी काउंट डाउन टू किंग और क्वीन ऑफ दरिंग यानि किक ओफ सो में प्रॉपर किक ओफ सो में भी देखने को मिल रहा है कई सारे ओडियो ग्लेचेस यानि कि फुल फॉर्स में टेक ओवर कर लिया है वायट सिक्स ने भाई जड़ा को एंड सायद फाइन लेट सी लेट सो फिंगर्स क्रोस करकर रहोगी आज हो अंकल हावडी का रिटैन वायट सिक्स का डेव और किस पे अटैक करेंगे क्या अपने मैंच के रिगार्डिंग जो कि उनका गुंधर का कॉमेंट मैं आपको पिछली वीडियो में दिखाया कि गुंधर ने क्या कहा ह गुंधर कहते हैं कि एक लेजन्ट को हरा के मैं लेजन्ट बनूँगा एंड बनूँगा किंग ऑफ दरिंग अब उसके बाद रैंडी ओर्टन क्या कॉमेंट करते हैं इस मैच को पर रैंडी ओर्टन का भाई कुछ यह कहने हैं डिप अपनी वीडियो पोस्ट करें आप जा के साथ यह आपके सामने एक प्रूफ होगा आप सामने से देख सकते हो कि एक साबित करेगा मैच कि मैं आज भी इस एज में भी यंगर टैलिंट के साथ मैच अच्छे से रसल कर सकता हूं यानि उनके साथ टोट टोट जा सकता हूं यह कुछ रैंडी ओर्टन ने कहा है तो का मतलब कि वह जादा लेजर फोकस्ट हैं एक अच्छा मैच देने की तरफ एंड बिलीव में गाइज बहुत तगरा मैच होगा इस मैच के लिए में इवन इवेंट होता तो जादा मजाता बिकॉज एक तो किंग और क्वीन ओफ दरिंग पियली का नाम है तो किंग ओफ द आज भी टो टू टो जा सकते हैं यंगर टैलेंट के साथ इस एज में भी साथ में अच्छी न्यूज यह वह कि रैंडी ओटन कहते हैं कि वह काफी अच्छा फील कर रहें जैसे अर्ली ट्वैंटी में वह फील करते थे वैसा ही वह अभी भी फील कर रहें तो यह बहुत अगली स्टोरी के बारे में जो कि किंग एंड क्वीन ऑफ दरींग के फाइनल बैटिंग और्स को लेगे तो बाई फाइनल और्स पे नजर डाल लेते हैं कौन से मैच में कौन जीत रहा सारे मैच इसके और लेकिन जो कुछ नहीं है उनके भी मैं आपको बता दूंगा वह जाएंगे लिए उन्डिस्पिटेट डवी उन्वर्सल चैंप से मैच है बाई कोडी रोड्स वर्सल लोगन पॉल का अंडिस्पिटेट टाइटल ऑन दे लाइन है युनाइट इस्टेट्स टाइटल बिल्कुल सेफ एंड सक्योर है कोडी रोड्स हैवी फेवरेट है माइ प्लस 1200 के ओड्स के साथ 900 बाई यहाँ पर हमें पता है क्या होने वाला है उसके बाद विमन्स वर्ल चैंप से मैच बेकलेंच डिफेंड करेंगी टाइटल अगेंस लिव मॉर्गन अन्डर अंडर ऑग है प्लस 110 के ओड्स के साथ यहाँ पे एक चीज नोट करने लाइक यह है कि बेकलेंच के लिए जो ओड्स है वो नीचे गिरें पहले और फेवरेट थी माइनस 170 और उनके लिए लिए लेगन अभी बेकलेंच के लिए ओड्स नीच गिरें and अभी जो लिव मॉर्गन है वो पहले से थोरी बेटर कंडिशन में यानि की अंडर डॉक तो भी बहले लेकिन अभी थोरी सी कम अंडर्डॉग है जो पहले बहुत जारा है वी फेवरेट थी वह भी थोरी कम है वी फेवरेट हुई है उसके बाद इंटर कॉंटिनेटर टाइटल मैच है यहां पर सेमीजेंट टिंट करेंगे इंटर कोंटिनेटर चैंपस है अगेंस्ट ब्रॉंस टायटर रीटेंट करेंगे बागी क्विन ऑफ दर इंग का फिनाल है उसके लिए ओॉड्स नहीं है लेकिन मैं आपको बता सकता हूँ कि बैटिंग और किसको फेवर करते हैं तो मैं बता ही सकता हूँ आपको लायरा वलकारिया वर्से नाय जैक्स के मैच में और समानके चलो भाई फेवर कर रहे हैं नाय जैक्स को बिकॉज उनके मोमेंटम के कारण मोमेंटम लायरा वलकारिया का भी ह लेकि नाज एक्स की बुकिंग काफी इंप्रूब हुई है गुंथर वर्से ओट थोड़ा मुस्किले लेकिन ओट से यहां पर गुंथर को फेवर करेंगे और बागी अपना जेट कारगी लैंड बियांका ब्लेर का जो मैच है इन सामने कैंडिस ले इंडी हाट वल से उसमें इंविटेशन विल ऑस्परे ने विल ऑस्परे कहते हैं I don't know how much longer रिको से has got in his contract but I think it might be up soon man I don't know कहते हैं कि मुझे ऐसा लगता है उसका contract जल्दी घत्म होगा लेकिन मैं exactly नहीं जानता उसके बाद कहते हैं I want him to know that there are people here in AEW that genuinely appreciate his work and I want to wrestle him again इससे पहले इस जो स्टेटमें मैं आपको बता रहा हूं इससे स्टेटमेंट से पहले कह रहेते हैं विल ऑस्परे के इनके booking डबेड़ी के अंदर अच्छी नहीं है अब कहते हैं कि एड़ी के अंदर बहुत सब्सक्राइब करना चाहता हूं रिकोसे से इस बार अपको मैंने अपडेट बतायोगी दो-ती दिन पहले कि बताया रहा है कि रोमन रेंज एक्सपेक्टेड टाइम से पहले वापस आ जाएंगे यह एक पॉजिटिव अपडेट थी क्योंकि साथ वो फिल्म की सूटिंग इसी अफ़ते आगले अफ़ते रैप करने वाले तो माना जा रहा है कि रोमन रेंज जल्दी वापस आ जाएंगे लेकि रिंग फिल्हाल इस वीडियो के लिए बसे कुछ अपडेट थी अब किंग और क्वीन ओफ दरिंग चालू होने वाले सो लेट सी क्या होता है इवेंट में क्या नहीं मैं ट्विटर पर लाइब ट्वीटिंग करूंगा तो आप फॉलो कर सकते हो वहाँ पर आपको पता चल जगा क क्या है मेरे दी एक्सन वागे हम लोग मिलेंगे किंग और क्वीन ओफ दरिंग के बाद अगर कुछ बीच में मैसिव हो जाता है तो और मज़दार हो जाएगा बागी लेट सी होप करता हूं है कि कुछ इतना वरा हो जाएगी रात में वीडियो डालनी पर जाए नहीं तो फिर कल सुबा मिलेंगे तब तक के लिए गुड़ वाई लाइक से सब्सक्राइब करना ओ वाई बाई माइक को थोड़ दिया है मैंने लगता है बाई